हेलो दोस्तों, कैसे हैं? लगता है बहुत अच्छे से पढ़ाई हो रही है। दोस्त, आज हम लोग अपने preposition का इस वीडियो में कुछ फिर नए सेट ऑफ preposition का शुरू कर रहे हैं, जैसे underneath, beneath, among, amid, amidst, across, along, beyond. इस तरह के हम लोग आज preposition के साथ कुछ सेंटेंसेस को बनाना और यूज़ करना सीखेंगे। दोस्त, लगता है आप लोग पीछा वीडियो देखे होंगे, उसमें हम लोग और भी अलग-अलग तरह के Prepositions का यूज़ करना सीखे थे। आप नहीं देखे हैं तो आप देख लेंगे, ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। अब हम लोग, अ, अंडरनीथ, बीनीथ को सीखते हैं दोस्त। दोनों का मतलब होता है नीचे। दोनों का मतलब क्या होता है? नीचे, तल में सटे हुए, एकदम सरफेस से लगा हुआ। दोनों का मतलब होता है अंडरनीथ हो या बीनीथ हो। एक चीज़ और आपको बता दें दोस्त, ये दोनों preposition ऐसा preposition है जिसका इस्तेमाल जनरली लिटरेचर में ज़्यादा होता है। हम लोग अपने डे टू डे लाइफ में इसका इस्तेमाल हार्डली करते हैं, बहुत मुश्किल से करते हैं, नहीं के बराबर करते हैं दोस्त। बट हाँ, बुक्स में देखेंगे, लिटरेचर में देखेंगे, स्टोरीज़ में देखेंगे, तो यहाँ पर खास करके पहले के जो, अ, अ, क्या बोलते हैं उसको, लिटरेचर जो भी आप पढ़ेंगे, जैसे, अ, जितने भी हमारे, अ, जैसे शेक्सपियर साहब हैं, वर्ड्सवर्थ साहब हैं, इन लोगों का जो भी आप देखेंगे लिखा हुआ, उसमें आपको ये बहुत ज़्यादा मिलेगा दोस्त। लेकिन आजकल जो बुक्स में बहुत कम मिलता है ये, सब जगह पर उसके जगह अंडर का प्रयोग कर दिया जाता है। जैसे कुछ एग्जाम्पल्स हम आपको कोट करते हैं, ये सब सारा एग्जाम्पल जो हम आपको बता रहे हैं ये किसी इंग्लिश राइटर के बुक से, स्टोरी से लिया हुआ सेंटेंसेस है दोस्त। ध्यान दीजिएगा, कुछ कुछ सेंटेंस उन्हीं तरह के बुक से उठाया हुआ है। She wore a fur coat with nothing underneath, इसका मतलब क्या होता है, वो पहनी है क्या, फर कोट। फर यानी वो झबला वाला आप पता होगा जो बहुत स्टाइलिश चलता है, जो लड़कियां पहनती हैं, खास करके ठंडे प्रदेश में तो खास करके जो ज़्यादा फर वाला कपड़ा पहनते हैं। मतलब she wore a fur coat with nothing underneath, मतलब उस फर कोट के अंदर में वो कुछ नहीं पहनी, डायरेक्ट क्या कर ली है, फर कोट को पहनी है। मतलब she wore a fur coat with nothing underneath, मतलब फर कोट के नीचे वो कुछ नहीं पहनी है। The letter was pushed underneath the door. चिट्ठी कैसे, अ, जैसे डाकिया आता है, अगर आप हम लोग घर में नहीं होते हैं तो डाकिया क्या करता है, सिंपल चिट्ठी को दरवाजे के नीचे से अंदर की तरफ धक्का दे देता है। तो the same thing is here, the letter was pushed underneath the door, दरवाजे के नीचे से डाकिया चिट्ठी को अंदर धक्का दे देता है।
सटा हुआ बॉटम से ही। The insect crept further underneath. Insect कीड़ा, छोटे मोटे जो कीड़े होते हैं, देखते हैं आप दरवाजे के नीचे से चींटी है या छोटे छोटे कोई कीड़ा होता है, ये सब क्या करता है, दरवाजे के नीचे से हमारे घर के अंदर में प्रवेश कर जाता है। तो इंसेक्ट क्रेप्ट फर्दर अंडरनीथ, हम लोग इस तरह से अंडरनीथ के जो इस्तेमाल हम लोग देख रहे हैं दोस्त, सब कैसे है, बॉटम से लगा हुआ। हम लोग अंडर द डोर भी बोल सकते हैं ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बोथ आर करेक्ट। बट क्या है कि इस सब बुक्स में हमारा जो लिटरेचर में ज़्यादा इस्तेमाल होता है। अगला है there is a village beneath the hills, मतलब जैसे आ, कोई गांव है जो एक कोई पहाड़ है, पहाड़ के नीचे जो तराई होती है, जो प्लेन स्पेस होता है, सरफेस होता है, वहां पर एक गांव है, तो उसको हम लोग कैसे बोलेंगे, फुटहिल भी बोल सकते हैं, बीनीथ द हिल्स मतलब किसी पहाड़ के नीचे में वो गांव है, ठीक है, उसके फुटहिल में गांव है। जैसे पहाड़ होगा तो उसके नीचे वाला सरफेस को हम लोग फुटहिल्स बोलते हैं, वहां पर कोई गांव बसा हुआ है तो उसको बोलते हैं there is a village beneath the hills. Everything looks bright beneath the moon, मतलब चांदनी रात में हर चीजें चमकीली दिखती हैं, बहुत ब्राइट दिखती हैं। तो हम लोग क्या बोलते हैं, there everything looks bright beneath the moon. यहां पर मून का मतलब मूनलिट है, चांदनी रात है, चंद्रमा में है, चंद्रमा में क्या होता है, उसकी रोशनी हमारे ऊपर आती है। It is beneath you to complain, यहां पर बीनीथ का मतलब क्या हो गया, नीचे? नहीं दोस्त, मतलब it is beneath you to complain मतलब आप इसके लायक नहीं है कि कंप्लेन कर सकें। आप ध्यान दीजिएगा, यहां पर बीनीथ का मतलब वो नहीं है कि बॉटम सरफेस नीचे, यहां पर बीनीथ का मतलब हो रहा है कि यू आर नॉट एलिजिबल, आप एलिजिबल नहीं है, मतलब आपकी लायकी नहीं है उस तरह की कि आप कंप्लेन कर सकें। जैसे उदाहरण के तौर पर हम छोटे हैं और मान लेते हैं कि कोई बहुत बड़े अधिकारी हैं, कोई बहुत बड़ा नेता है, तो उसके लिए हमको कंप्लेन करने के लिए बहुत ही एक ठोस वजह चाहिए। ऐसे नहीं क्लास में बोल देते हैं सर जी उसने मेरी कलम ले ली, सर जी उसने ऐसे कर दिया, सर जी उसने मुझे एक पिंच कर दिया। It is easy to complain, but here beneath means what, हम उस कंप्लेन के लायक नहीं है। I need to have that kind of ground behind that so that I can complain against someone. So यहां पर बीनीथ का मतलब क्या हो जाता है, हमारी एलिजिबिलिटी को ये शो करने लगता है, ठीक है। अब देखते हैं दोस्त अमंग, एमिड और एमिडिस्ट का, तीनों का मतलब होता है बीच में दोस्त, तीनों का मतलब होता है बीच में। तो आप बोलेंगे सर तीनों का ऐसा होता है तो कैसे करेंगे, ध्यान से देखिएगा। एमिड और एमिडिस्ट का इस्तेमाल ज़्यादातर लिटरेचर में होता है, हम लोग अपने डे टू डे लाइफ में हार्डली इसका इस्तेमाल करते हैं। मतलब ये सब बहुत खास खास तरह का प्रेपोजिशन है जिसका इस्तेमाल बुक्स में, कहानियों में, नॉवेल्स में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। पहले के जितने भी नॉवेलिस्ट थे वो लोग इसका इस्तेमाल बहुत करते थे दोस्त, लेकिन आजकल के जो राइटर हैं और आजकल जो लिखी जाती है और बोली जाती है, यू नो वेरी वेल कि हम लोग आजकल धीरे-धीरे बहुत टेक्नोक्रेट हो गए हैं, बहुत टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हो गए हैं, चीज़ों को आसान करने के पीछे लगे पड़े हैं। तो हम लोग हर चीज़ को बहुत ही ईजी बनाने के लिए, ईजी गोइंग करने के लिए हम लोग उसके जगह पर अमोंग का इस्तेमाल कर लेते हैं, बिटवीन का इस्तेमाल कर लेते हैं। That is more than enough. So no need to use amid and amidst, underneath, beneath, this kind of words. Okay, तो हम लोग यहाँ पर क्या देखेंगे, अमंग का जो इस्तेमाल होता है वो अनकाउंटेबल नाउन में ज़्यादा हम लोग करते हैं, और जो हमारा, सॉरी काउंटेबल नाउन में करते हैं, और एमिड और एमिडिस्ट का इस्तेमाल काउंटेबल और अनकाउंटेबल दोनों जगह कर लेते हैं। मतलब ये हमारा काउंटेबल अनकाउंटेबल दोनों जगह होता है, जबकि हमारा अमंग का यूज काउंटेबल नाउन में होता है। ध्यान देंगे इस बात को। यहाँ एग्जाम्पल देखेंगे, ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। The house stands among trees, the house stands amid trees. देखिए अमिड, अमंग दोनों का इस्तेमाल किसके लिए हुआ है? To tell the position of your house, because your house is situated where? Among the trees. मतलब चारों तरफ पेड़ है, पूरा जंगल जैसा है, उसके बीच में आपका घर है, बागीचा होगा, बागीचे के बीच में आपका घर होगा। तो यू विल टेल अपने घर के बारे में व्हाट, कि माय हाउस इज सिचुएटेड और स्टैंड्स अमंग ट्रीज, अमिड ट्रीज, ऐसे करके हम लोग उसको बोल सकते हैं। He was sitting among amid amidst his pupils, मतलब वह कहाँ बैठा है? अपने शिष्यों के बीच में। प्यूपिल्स मतलब शिष्य, मतलब अपने स्टूडेंट के बीच में बैठा है। देखिए तीनों जगह कर सकते हैं। शिष्य क्या है? काउंटेबल नाउन है। काउंटेबल नाउन के जगह पे हम लोग सबका यूज कर सकते हैं दोस्त, यानी काउंटेबल नाउन में हम लोग तीनों का यूज कर सकते हैं, बट अनकाउंटेबल नाउन के लिए जब इस्तेमाल करना होता है तो we need to use this one, amid and amidst. जैसे एग्जांपल देखेंगे, the child's doll was found amid और amidst the wreckage of the plane. मतलब हवाई जहाज के रैकेज में वो छोटे बच्चे की जो गुड़िया थी वहीं कहीं फंसी रही होगी, जो वहां जाके मिली। बच्ची खोज रही होगी, नहीं मिली, जो वहां जाके मिली। ठीक है दोस्त, इस तरह से हम लोग यहां पर इसको सीखते हैं। अगला जो है दोस्त हमारा अक्रॉस, अलोंग और बियॉन्ड है। अब यहां पर समझना है दोस्त कि अक्रॉस, अलोंग और जो बियॉन्ड है ये कैसे हम लोग इस्तेमाल करते हैं। अक्रॉस का इस्तेमाल हम लोग करते हैं दोस्त जब किसी चीज को आर पार, मतलब एक तरफ से दूसरे तरफ जाने की बात होती है। जैसे हम लोग फील्ड में जो फुटबॉल प्लेयर होते हैं खेलते हैं, एक गोल से दूसरे गोल की तरफ भागते हैं। सड़क पर हम लोग एक साइड से दूसरे साइड जाते हैं तो हम लोग क्या बोलते हैं? अक्रॉस द रोड। फील्ड में क्या बोलते हैं? Across the field.
ठीक है, हम लोग कोई काम करते हैं, नदी को तैरना होता है तो हम लोग अक्रॉस द रिवर बोलते हैं, एक तरफ से दूसरे तरफ, मतलब आर पार वाली बात होती है। हम लोग को आर पार करना है, इधर से उधर जाना है, तो across the river, across the field, across the ground, हम लोग ऐसे बात करते हैं। अलोंग का बात करते हैं। अलोंग मतलब हो जाता है साथ साथ। आप जब किसी चीज के साथ साथ चलते हैं, जब किसी के साथ साथ चलते हैं, मतलब चल रहे हैं किसी चीज के साथ साथ, जैसे along the road, along the line, along the track. जो ट्रेन होती है ट्रैक के साथ चलती है, अलोंग द ट्रैक चलती है। ठीक है, हम लोग ऐसे बोलते हैं, अलोंग का इस्तेमाल ऐसे करते हैं। अगला होता है बियॉन्ड। बियॉन्ड का मतलब हम लोग जानते हैं दोस्त, दूर, किसी चीज से हम लोग डिस्टेंस बना के रखते हैं, तो ये दूर वाली बात करते हैं। On the further side of, माने दूसरे तरफ। ठीक है, हम लोग इस तरफ की बात करते हैं, आप दूसरे तरफ की बात करते हैं। जैसे एग्जाम्पल से ज्यादा क्लियर हो जाएगा दोस्त हम लोग यहाँ पे। Her house is across the river, उसका घर कहाँ है? अक्रॉस द रिवर है, मतलब नदी के दूसरे तरफ है। हम लोग नदी के इस तरफ हैं और उसका जो घर है नदी के दूसरे तरफ है। अक्रॉस द रोड भी बोल सकते हैं हम लोग, her her house is across the road भी बोल सकते हैं, ऐसा भी हम लोग का हो सकता है। यहां पर अक्रॉस का यूज किए हैं दोस्त। There is a bridge across the river, मतलब नदी के दूसरे तरफ ब्रिज है भैया, हमको जाना है तो इस पार से हमको उस पार जाना है, तो कैसे जाएंगे? नदी के ऊपर जब तक ब्रिज नहीं होगी तो हमको अक्रॉस करके स्विम को जाना पड़ेगा, स्विम अक्रॉस द रिवर ऐसे करना पड़ेगा। अगर हम क्रॉस नहीं करेंगे तो हमको ओवर से करना पड़ेगा दोस्त, इसलिए ओवर ब्रिज चाहिए। तो ओवर ब्रिज क्या है? अक्रॉस द रिवर है। अगला एग्जाम्पल क्या है? He walked along the river bank. Along the river bank का मतलब क्या हो गया दोस्त? वो नदी के किनारे, रिवर बैंक बोले तो नदी के किनारे वह टहलता है, नदी के साथ साथ। जैसे मान लें नदी है, नदी ऐसे फ्लो हो रही है, मान लेते हैं नॉर्थ टू साउथ फ्लो कर रही है, और हम कैसे वॉक करेंगे? नदी के साथ साथ चलेंगे, ऐसे ऐसे चलेंगे तो नदी बड़े बगल से चल रही है और हम उसके साथ साथ चल रहे हैं, मतलब हमारा चलना और नदी का दोनों साथ में चलना एक जैसा है। तो we walk along the rivers bank. ठीक है, अगला है flower grows along the side of the wall. जैसे घर होता है, जैसे हम लोग के घर में भी आप देखे होंगे, घर के बगल में थोड़ा स्पेस रहता है, हम लोग वहाँ पर छोटा छोटा पौधा, फूल और डेकोरेटिव प्लांट वगैरह हम लोग सो प्लांट लगा देते हैं। तो हम लोग क्या बोल रहे हैं? Flowers grow along the side of the wall, दीवार के बगल में, दीवार के बगल में क्या है भैया? तो फूल लगाए हुए हैं, फूल फूल ग्रो कर रहा है, वहां पे बढ़ रहा है। I am walking along the road, जब हम लोग रोड पे चलते हैं तो हम लोग क्या बोलते हैं? I am walking on the road. उससे बेहतर हो जाएगा दोस्त अगर हम ये बोलें I am walking along the road बोलेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, बिकॉज सड़क और हम दोनों साथ साथ चलते हैं, इट इज ऑलमोस्ट पैरेलल। सड़क भी ऐसे चलती है और हम भी ऐसे चलते हैं।
सड़क भी ऐसे मुड़ती है, हम भी ऐसे मुड़ते हैं। तो the better way of saying I am walking on along the road, not on the road, ज़्यादा अच्छा है दोस्त। ऑन द रोड पे आप खड़े हो सकते हैं, हम लोग सड़क पे खड़े हैं ये बोलेंगे तो अच्छा लगेगा, on the road, but when we are walking तो walk should be along the road होना चाहिए, अच्छा लगता है। My house is beyond those hills, हमारा जो घर है ना उस हिल से थोड़ा दूर पे है, अलग है, अलग हटके है, ठीक है, दूरी, distance on the other side of it. Her skills as a musician is beyond praise. आपको पता है उसका जो स्किल है एज ए म्यूजिशियन, मतलब संगीतज्ञ के रूप में, गीत, अ, माने संगीत के रूप, संगीतज्ञ बोलेंगे ना इसको, हाँ संगीतज्ञ बोल देते हैं दोस्त, चला लीजिएगा काम। संगीतज्ञ के रूप में जो उसकी कला है, जो उसके अंदर में क्वालिटीज है, वो बियॉन्ड प्रेज है, मतलब प्रशंसा से दूर है। मतलब उसकी क्वालिटी इतनी अच्छी है, क्वालिटी इतनी अच्छी है कि उसको आप प्रशंसा नहीं कर सकते हैं, वो प्रशंसा से परे है। इसका ये मतलब नहीं खराब है, इसका मतलब है कि वो बहुत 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 अच्छी है। इसलिए बोला जा रहा है her skills as a musician is beyond praise, मतलब उसका जो, अ, संगीत में जो उसका गुण है, कला है, वो प्रशंसा से परे है। The bicycle is beyond repair. देखिए अब, अब कैसे हम इसका अर्थ निकालेंगे। देखिए यहां प्रेज था, एक पॉजिटिव वर्ड है। प्रेज क्या है? पॉजिटिव वर्ड है। अगर ये क्या है? पॉजिटिव वर्ड है। और रिपेयर क्या है? निगेटिव वर्ड है। लेकिन जब आप पॉजिटिव वर्ड करेंगे तो इसका अर्थ पॉजिटिव में प्रशंसा से परे हो जाएगा, और जब निगेटिव में करेंगे तो क्या मतलब होगा? The bicycle is beyond repair, मतलब वो साइकिल इतनी खराब हो चुकी है कि अब उसको हम लोग बनवा नहीं सकते, माने इत-, माने बदतर हो चुकी है, कंडीशन वर्स्ट है। बैड तो ठीक था, वर्स्ट भी काम चल जाता, but it is not even worse, it is worst. ठीक है, तो हम लोग यहां बोलेंगे the bicycle is beyond repair, मतलब आप ठीक नहीं हो सकते भैया, इसको बेच दीजिए कचड़े के भाव में। Don't spend beyond your means. अब देखिए कितना अच्छा सेंटेंस है, don't spend beyond your means, मतलब आपकी भैया कुछ लिमिट होती है, हर इंसान की लिमिट है, आपको अपनी लिमिट के अंदर में रह के खर्चा करना चाहिए। अगर कोई चीज़ आपकी लिमिट से बाहर हो रही है, ब्रेक लगाइए, नहीं तो क्या होगा, आप कर्जे में हो सकते हैं, तकलीफ हो सकती है, आपको किसी से बोरो करना पड़ सकता है। तो the better way is what, उतना ही खर्च कीजिए जितना कि आपका जेब अलाउ करता है। Spend as per your pocket, don't go beyond your pocket. तो यही लिखा हुआ है, don't spend beyond your means, मतलब जितना आपका लिमिट है उससे ज़्यादा आप खर्च मत कीजिए, नहीं तो आपको तकलीफ हो सकती है। दोस्त इस तरह से हम लोग क्या हुआ, अपना सेट Prepositions का हम लोग पढ़ रहे हैं दोस्त। प्रेपोजिशन तो बहुत सारा है दोस्त, बहुत सारा प्रेपोजिशन है, सबके बारे में इतना कर पाना इट इज़ क्वाइट टफ। बाकी सब इजी इजी है, जो हम लोग ज़्यादा यूज़ करते हैं अपने डे टू डे लाइफ में, उसका हम ट्राई कर रहे हैं आपको समझाने का, क्योंकि जब हम लोग बुक्स पढ़ते हैं तो उसमें कुछ स्पेशल्स, अ, जो Prepositions हैं वो मिल जाते हैं, बाकी हम लोग डे टू डे लाइफ में ज़्यादा जो यूज़ करते हैं वो हम लोग सीख रहे हैं, उसका हम लोग सीरीज ला रहे हैं दोस्त। ठीक है, लगता है आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कोशिश कीजिए, आपके पास जो घर में किताबें होंगी ग्रामर की, उसको फॉलो कीजिए, जो उसका प्रैक्टिस कीजिए। प्रैक्टिस जितना ज़्यादा करेंगे दस दोस्त, आपका पकड़ Prepositions पे उतना बढ़िया होता चला जाएगा। इसलिए हमेशा हम बोलते हैं खूब प्रैक्टिस कीजिए, इसलिए तो बोलते हैं दोस्त practice makes a man perfect. जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना बेहतर हम लोग का पकड़ होता चला जाएगा और हमारा spoken, written, whatever you may से, हम लोग का सब अच्छा हो जाएगा दोस्त। ठीक है, चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में कुछ नए सेट ऑफ preposition के साथ। ठीक है दोस्त, बाय दोस्त, थैंक यू।